गुद मॉर्निंग गाइज वेल्कम टो मैं चैनल जित्रा स्कॉर्टर और इदे की सुबह हो चुकी है और मैं सारे विंडोस जो है बंद कर रही हूं क्योंकि दूप आने वाली है और दूप की विज़र से गर्मी हो जाती है और गर्मी से ही यूग की शहता है विद्खराब ह थी क्षाल पर हम क्योंकि फर्स्टाइम रहे हैं हमें घ्राउंड फ्लोर पर ही रहे हैं सर्य शीट मैंने लगा दी खी और मैं इसको खोल दिया और लगा है यहां पर मैंने लगा दी यह शीट और यहां पर यूट्फी चल रही है उसे अच्छा लग रहा है तो हुश रहा हूँ हुआ चित्रास और यूठ नुट अपकी अपनी चित्रा और सुब्द के बज रहे हैं 8 और मैं नहाली हूँ सर्द होया आज मैंने सर्द होया है और अभी मैं जाओंगी लंच बनाने की तैयारी करूँगी थोड़ी क्या बनाना है ये भी सोचना पड़ेगा क्या बनाना है लंच के लिए मैंने बनाई है रोटिया इनको अभी की लगाना है गी क्या मख़न लगाऊंगी जो मैं घर में मनाती हूँ और यह सूखी सबसी आलो की मैंने बनाई है और यह है देखे मिल्क जो की डॉक्टर ने युक को रिकमेंड किया था जब वो बिमार था अब तो ठीक हो गया और यह डबक खतम होई गया है अल्मोस्ट और अब मैं युक को गाया भास का दूद दे सकती हूं क्योंकि उसको प्राब्लम हो रही थी लूज मोशन हो रहे थे तो इसलिए डॉ अधर मिल्क इस बेस्ट पॉर यो बेबी तो चुछ और अचे संडे संडे को सरे लेट यूटना होता है मैं तो रेट यूटती हूं आप लोग भी शायद कुछ लोग लेट यूटते होंगे बहुत कम होते हैं इंक जो संडे को थोड़ा थोड़ा टाइम सोट कर काम करते है मैं तो लेट यूटती हूं लेट यूटती हैं तो काम भी थोड़ा एक दिन तो होना चाहिए ना हमें भी मिलना चाहिए तो वही मैंने कल कपड़ दोय थे रात भीती काफी तो फिर अब मैं सुखा रही हूं क्योंकि कल रात को सुखाती तो हो सकता है बारिश आ जाती तो यह देखी यह बास्केट बहुदी है पड़ों से और इस बार मैंने वैसे महीने में सोरी हदे में दो आप कपड़ दोती हूं पहले तो एक दिन चोड़की दोती थी जब से तो हफते में दो कपड़ धुलते हैं अगर ये भी हफते में एक ही बार धुले थो फिर ही दो बास्केट होती हैं दो बकट हो जाती हैं आप यह की बास्केट यह हैं तो तो यूपका जो स्कूल है वो एक जूला agrees था और फिर जो हैं यहां पर हर्याना और दिली में एक हफते की चुटी हो गई थी मंदे से अम मतलब कल से वो जाएगा स्कूल में क्योंकि गर्मी बहुत हो रही थी तो छोटे बच्चे और वैसे भी बड़े स्कूल भी बंद हो गए थे कि गर्मी की विद्धे से कहीं बच्चे बिमार ना जो और युक तो पहले भी मार था तो अच्छा वह चुटे होई गई थी और इसलिए वह मैं आपको पहले बताना भूल गई थी तो अब युक परफेक्ट ली टच्वट बिलकोल अच्छा हो गया तो अब मैं चारी हूं कपड़े सुखाने तो चलिए कपड़े सुखाते तो यहां पर मैं कपड़े जो है पहले उतार जो शुखे हुए थे क्योंकि हस्बंड नहा लिये थे तो उनका टावल सुख गया था और जो हम रात को ओड़ते हैं मारलब जो शीट हम ओड़ते हैं कूलर में क्योंकि ठंड लगती है तो वह ओड़ लेते हैं युक भी ना लिया सुखाने के लिए वह सब सुखा रही हूं मैं और जो शॉक्स है वह मैंने इस तरीके से पिन जो क्लिप है उनमें ऐसे लटका भी है जिससे कि वह जल्दी सुख दैसे भी इतनी गर्भी हो रही है ऐसे सूख की जाती है बट थोड़ा उड़ने का डर रहता है कपड़ों का इसलिए मैं क्लिप जरूर लगाती हूं इन पर और यूपके कपड़े हैं चोटे-चोटे तो वह मैं सुखा रही हूं और यह जो डेस्टिक कप्रा है वह है तो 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 गजी जी तरीके से में सारे जीरी जीरी कप्रे सारे सुखा दोंगी और कपड़ों को जो है उल्टा ही करके मैं हमेशे सुखाती हूं जैसे कि कुछ भी गंदे हूं या कुछ उपर से कोई बर्ड बगरा कुछ कर जाए शेट बगरा तो अट-लीस्ट वह गंदा बाहर से हो मलब अंदर से हो बाहर से ना हो और वैसे भी अंदर की जो पॉकेट्स बगरा है पैंट बगरा में वह घंड गरें हमेशे सारे कपड़ों को टो कर रहे हूं तो अभी मैं सारे कपड़ों को अलट कर रही हूं हां अपने कफदों में मैं कभी कभी आलेस कर जाती हूं उलता नहीं करते हूं बट इनके कपड़े हास्पेंड के और युक के कपड़े मैं हमेश उल्टे करके ऊपाती हूं और यह देखी मैंने अपनी टी-चूट ऐसे ही डाल दिये हैं उसको उल्टा नहीं किया है हम organizing मतलब अपनी चीज़ों में फिर भी कुछ कम जादा कर लेते हैं बट अपनी हस्पेंट या बच्चे के लिए बिल्कुल भी किसी चीज़ में हम कॉंप्रमाइज नहीं कर सकते वो सब और यू कुछ हो यह आ गया था और वह आपको नहीं दिए क्योंकि चोटी सी हाइट है तो मॉमा मॉमा कर रहा था तो मैंने का जाओ बेटा मैं कप्रे सुखा के पेर आती हो आप आपके राज जाओ तो वह यहीं पर इसी वाले रूम में खेल रहा था और हमें लेने जाना है अब राशन भी तो उसके भी हमें तैयारी करने हैं मतलब लिस्ट बनानी होती है राशन क अब है तो हम तो न्यू है हमें तो नई मातोम और वैसे लिए हम तो रैंट पर है बट जो ओनर है उन्होंने ऐसा कुछ बता रहा था तो वही शादी है यहां पर तो शाम को निकले की बारात यहां से तो हो सक्केगा तो मैं जरूर कैप्चुर करूंगे और यह काईश में सो एक बारा जाने का त्यूरी कोडी कड़ी की फिए में जूम कर करें तका दिखाती हूं को कोडी कडा कें दूले का इंतरार को भी ति आयों पजoin पजर रहे हो काफी ज हैं और देर पे बज़र हैं और तो नहीं के खहूच फिली अ आया चैबन में कहाती और चली गहे ती कर्ल्स और खारा मज़े से क्योंकि इतने सारी चीज़े रिखती है तो फिर इसे कुछ रही है यहां पर हम राशन ले में आये थे तो इसने क्राक्स ले लिए तो यह देखिए यह जो शॉप है उसमें उपर की इत साइड है तो बेस्मेंट में अलग आइटम्स हैं और उपर हैं तो यह बास्केट में हम तरह समान रपें इस बार राशन वे से कमिल आना तक कि पिछली बार इतना आ गया था कि इस बार जातों जुरत नहीं पड़ी राशन की और युग भी देख रहा है समान इधर-दर और यह ताले हैं और यह जो है तेल है सरसो का और इजा रिफा यह सब है यह चावल दाल इन्होंने बीच में रखी हुई है तो वही सब है चेनी मगरम तो